हमस्कार दोस्तो, स्वागत है आप सरी का हमारी टूब चैनल में दोस्तो आज के इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाला हूँ अयोध्या राम मंदिर से रिलेटेड कुछ प्रस्ण जो आपके एक्जाम के दिष्टी से काफी important topic होने वाला है अयोध्या मंदिर का 5 अगस्त को परधान मंतरी स्री नंद मोदी के दोरा भूमी पुजन करके आधार सिला रखी गई और इससे रिलेटेड आपके एक्जाम में बहुत सारे प्रस्ण बनेंगे तो वीडियो को लाज तक अबच देखिएगा पहला question है अयोध्या मंदिर की उचाई कितने होगी तो इसका सही answer हो जाएगा 161 feet पहले इसकी उचाई 141 feet थी लेकिन अब इसकी उचाई 161 feet होगी next question है कौन सी company अयोध्या मंदिर का निर्माण करेगी तो इसका सही answer हो जाएगा L&T L&T company के द्वारा अयोध्या मंदिर का निर्माण किया जाएगा L&T का full frame हो जाएगा Larson and Tubro next question है अयोध्या मंदिर के निर्माण में पिलरों की संख्या 212 से बढ़ा कर अब कितनी होगी पहले जो है पिलर की संख्या 212 थी लेकिन अब इसमें पिलरों की संख्या 360 होगी तो आपके एक्जाम के दिश्टी से ये question बहुत important है next question है अयोध्या मंदिर को बनाने में कितने रुपये का खर्च आएगा तो इसका सही answer हो जागा 300 करोण अयोध्या मंदिर को बनाने में 300 रुपये करोण का खर्च आना है ये जो है आगे बजट बढ़ भी सकता है ये कोई निश्चित नहीं है अगला question है अयोध्या मंदिर के वास्तुकार कौण है आर्किटेक्टर अयोध्या मंदिर के कौण है तो इसका सही अंसर जागा चंद्रकांथ सोमपूरा अयोध्या मंदिर के वास्तुकार चंद्रकांथ सोमपूरा है नेस्ट कोशन है अयोध्या मंदिर के विवाद कितने एकर जमीन पर था तो इसका सही अंसर जागा 2.77 अयोध्या मंदिर का विवाद 2.7 एकर जमीन पर था नेस कोशन है अयोध्या का प्राचीन नाम क्या था अयोध्या का प्राचीन नाम फाईजाबाद था ये आपके अग्जाम के दिश्टी से काफी important कोशन बन सकता है नेस कोशन है जिस वर्ष बावरी मस्चित को गिराया गया उस समय भारत के परधान मंत्री कौन थे तो जिस समय बावरी मस्चित को ध्वर्ष्ट किया गया था उस समय भारत के परधान मंत्री पीवी नरसिंगा राव थे 1992 में बावरी मस्चित को दोस्ट किया गया था तो उसमें परधान मंतरी पीवी नर सिंगर राव थे नेस कोशन है अयोध्या किस नदी के किनारे एस्थित है तो अयोध्या सर्यू नदी के किनारे एस्थित है नेस कोशन है स्त्री राम जन भूमी का सिलान्यास किसने किया है तो इसका सही अंसर जाएगा स्त्री नरेंद मोदी के द्वारा पांच अगस्त को अयोध्या भूमी का सिलान्यास किया गया नेस कोशन है 1988 के नक्से में अयोध्या राम मंदिर के उचाई कितनी थी तो इसका सही अंसर जाएगा 141 फिट 1988 के नक्से में अयोध्या राम मंदिर के उचाई 141 फिट थी लेकिन अब नए पुनर निर्माण में 161 फिट इसकी उचाई होगी नेस कोशन है अयोध्या राम मंदिर में कितने मंजिल होंगे तो अयोध्या राम मंदिर के निर्माण में तीन मंजिल होंगे पहले दो मंजिल प्रस्तावित था लेकिन अब इसको बढ़ा कर तीन मंजिल कर दिया गया है तो अयोध्या राम मंदिर का निर्माण में तीन मंजि तो इसका एंसर जाएगा साड़े तीन साल नेस्स कोशन है अयोध्या विवाद में लगतार कितने दिन तक सुनवाई चली थी यह आपके एक्जाम के दिश्टी से काफी इंपोर्टेंट प्रस्न है चालिस दिन तक लगभग रंजन गोवई के पीट के द्वारा इसमें लगतार सुप्रीम कोट में चली थी तो इसका एंसर जाएगा चालिस दिन तक लगतार सुनुआई नेस्स कोशन है अयोध्या विवाद का फैसला कितने बेंज के द्वारा शुनाया गया था तो इसका answer जाएगा 5 bench के द्वारा आयोध्या विवाद का फैसला सुनाया गया था Next question है आयोध्या विवाद फैसले में मस्जित के लिए कितनी एकड जमीन दी गई है तो इसका answer जाएगा मस्जित के लिए 5 एकड की जमीन आयोध्या विवाद फैसले में दिया गया है ये प्रस्ण आपके एक्जाम के दिश्टी से काफी धीवियाई प्रस्ण बन सकते हैं नेस कोशन है आयोध्य अविवाद के में सुप्रीम कोट का अंतिम फैसला कब दिया गया था तो 9 नॉम्बर 2019 को अयोध्य अविवाद में सुप्रीम कोट का अंतलिम फैसला दिया गया था नेस कोशन है बावरी मस्जित को किस वर्ष बनाया गया था बावरी मस्जित को बावर के द्वारा सेनापती द्वारा 1528 इस्पी में बनाया गया था नेस कोशन है बावरी मस्जित को बनाने वाला बावर का सेनापती कौन था 1528 इस्पी में बावर का सेनापती मीर बाकी के द्वारा बावरी मस्जित को बनाया गया था नेस कोशन है बावरी मस्जित को कब गिराया गया था कब ध्वस्ट किया गया था तो इसका सही अंस्र जाएगा 6 दिसंबर 1992 के द्वारा बाबरी मस्जित को धवस्ट किया गया था उस समय पीवी नर्सिंगा राव परधानमंत्री थे अगला कोशन है बाबर भारत कब आगमन किया था तो इसका सही अंस्र जाएगा बाबर भारत में 1526 सिसी में आया था नेस्क कोशन है भूमी पूजन में पवित्र तिरत अस्थल सारदा पिठ से मट्टी लाज़ सामिल की गई है और सारदा पिठ वर्तमान में कहाा इस्तित है तो इसका सही अन्सरत हैगा पकिस्तान असोग के द्वरा तीन सिलालेख में से निर्माण में सारदा पिट एक में से है यह पांच हजार वर्स पुरानी है यह वर्तमान में पकिस्तान में मुझपरापाद में जीला में पी ओके में अभी वर्तमान में है तो इसका सारदा पिट पकिस्तान में अभी वर्तमान में है नेस्कोषण है राम मंधिय से पहले राम भवन गमन पत कितने किलोमेटर लंबा बनेगा तो इसका सायニ्स रज़ेगा 300 किलोमेटर राम भवन गमन पत का लंबा पत बनाया जाना है जो राम भवन से पहले बनेगा नेस कोशन है स्तिराम जन भूमी में तिर्थ छेत ट्रस्ट के अध्यक्ष वर्तमान में अभी कौन है तो इसका सई अंसर जागा महंत गोपाल दास वर्तमान में तिर्थ छेत के अध्यक्ष है तो आपके एक्जाम के दिश्टी से मैं टोटल कुछ चुलिंदे 24 प्रस लिया है जो आपके एक्जाम के दिश्टी से काफी important है मैंने उनी प्रस्णों को सामिल किया गया जो आपके एक्जाम के दिश्टी से पूछे जाएंगे तो वीडियो अच्छा लगेते हैं इसे like से अरवस करें ताकि आपके दोस्तों को भी इसका अला मिल सके मिलते हैं नई update के तब तक के लिए जय हिन जय भारत